गुल्ली बुली और शौन आज काफी दिनों के बाद रॉड से मिलने जाने वाले हैं गुल्ली कहता है कि गुल्ली मेरे ही सबसे हमें जाते हुए रॉड के लिए कोई गिफ्ट ले लेना चाहिए वो जब आता है तो हमारे लिए धेर सारी आईस क्रीम लाता है तुम ही क्या लगता है हमें उसके लिए क्या ले जाना चाहिए गुल्ली कहता है कि बुल्ली हम उसके लिए एक छोटा भी माला शक ले चलेंगे रॉड को हो बहुत जादा पसंद है मगर पहले शौन को आ जाने दो उसके आने के बाद हम चलेंगे वैसे मैंने रॉट को फोन किया था वो तो फोन ही नहीं उठा रहा है वो अभी घर पे होगा या अपनी वैन से कहीं गया होगा बुल्ली कहते है कि वो जरूर वैन से ही कहीं गया होगा वरना वो तुम्हारा फोन जरूर उठा था नहीं तो वो हमसे मिलने ज़रूर आता और अब शौन भी यहां आ गया शौन कहता है कि गुल्ली बुल्ली तुम दोनों तयार हो कह चलने के लिए गुल्ली कहता है कि शौन हम तो तुम्हारा इंतजार कर रहे थे चलो अब जल्दी चलते हैं ये लोग रॉट के घर के लिए जाही रहोते हैं तब इनको रास्ते में रॉट दिखाई दे जाता है मगर ये रॉट तो किसी को मार रहा है गुल्ली कहता है कि बुल्ली और शौन ये रॉट है ना अखिर ये मार पीट क्यों करने लगा और इसकी वैन की ऐसी हालत किस ने कर दी बुल्ली कहता है कि रुको मैं इससे बात करने की कोशिश करता हूँ बुल्ली कहता है कि रॉट तुम ये क्या कर रहे हो रॉट की आँखे तो लाल है बुल्य कहते हैं कि रौट तुम ठीक तो हो ना कहीं तुम्हें कोई बिमारी हो गई है क्या अगर ये रौट तो कुछ बोल है नहीं रहा है और अब बुल्य को भी रौट से डर्लागने लगा श्रॉन कहते हैं कि बुल्य जल्दी इधर आजाओ शायद रॉट का दिमाग खराब हो चुका है इससे पहले तुम्हें नुक्सान पहुँचा है जल्दी आओ यहाँ गुल्ली भाग के इन लोगों के बास आ गया और अब रॉट भी इनकी ओरी आने लगा ये रॉट तो बड़ी अजीग तरीके से चल रहा है गुल्ली कहता है कि इससे पहले में रॉट मारते हम गाड़ी में बैठ यहाँ से निकलते हैं रॉट का इलाज हम बाद में सोचेंगे ये इनकी गाड़ी के पीछे कौन है ये तो इविल्लन है मगर इसके कपड़े बिजली जैसे क्यों हो गये हैं और इविल्लन इधर ही आने लगी और ये लोग भी पीछे इविल्लन को देख लेते हैं इन लोगों को अब घेड लिया गया है शौन्या से भागने लगा मगर ये दोनों तो डर के मारे हिली नहीं पा रहे हैं और रॉट ने इनको मार के बेहोश कर दिया और इविल्लन हसने लगी है और ये छुपके ये सब देख रहा है और अब इविल्लन इन दोनों को लेके जाने लगी है और शौन गुल्ली बुल्ली को ले जाता देख बहुत डर चुका है इससे बिल्कुल समझ में ही नहीं आ रहे कि अब करे क्या अरे रौड तो अचानक से रुख गया इसने तो शौन को देख लिया है और शौन की उरी आने लगा शौन डर के दुबारे यहां से भागने लगा और अब रौड इसको भगा के बाबस जाने लगा शौन अभी भागते हुए बाबा के घर तक आ गया है बाबा तो अभी ध्यान लगा रहे है शौन सूच रहे कि बाबा को अभी उठाना चाहिए या नहीं शौन बाबा को आवाज लगाता है बाबा की आँके खुल गई बाबा कहते है कि क्या हुआ शौन तुम इतना शौर क्यों मचा रहे हो शौन कहते हैं कि बाबा गुली गुली को इविलन ले गई है और रोड भी अजीब सा हो गया है उसकी आखे लाल है और वो इविलन के साथ मिल गया है मैं बहुत मुश्किल से भाग के यह आई हूँ बाबा कहता है कि रॉड ने कुछ उल्टा सीधा खा लिया था क्या या फिर इविलन ने उसको अपने वर्ष में कर लिया है शौन कहता है कि बाबा ये तो मुझे नहीं पता है मगर वो इविलन थोड़ी अलग देख रही थी वो बिजली जैसी थी बाबा कहता है कि वो तो इविलन की बेहन है उसके बारे में मैंने बहुत सुना है उसके पास बिजली की शक्तिया है और वो जिसको भी चाहे उसे वो बिजली के जटके दे सकती है मगर उसको तो काफिर पहले ही कैद कर दिया गया था उसको आजाब किसने कर दिया शौन कहता है कि ये तो मुझे भी नहीं पता है बाबा मगर हमें गलिपुली को बचाना है इसलिए आप जल्दी मेरे साथ चलो ये दोनों गुलिपुली की ओर जाने लगे शौन कहता है कि बाबा अगर बिजली वाली इविलन इतनी जादा ताकतर है तो आप उसे हरापा होगे क्या बाबा कहता है कि पता नहीं शौन आज से पहले कभी मेरा उससे सामना नहीं हुआ है मगर तुम डरो मत मैं गुली गुली को कैसे भी करके बचा ही लूँगा बिजली वाली इविलन ने तो गुली बुली को बांध के रखा है और ये इन दोनों को ही घूरे जा रही है अर ये तो इविलन की आपे है और इसके आत में ये छड़ी कैसी है इविलन गुली बुली के पास ही आ गई इविलन कहते है कि यह आलसी रौट कहा रहे गया तुमने उसको देखा है क्या बिजली बाली इविलन कहते है कि हो तो मेरे साथ ही आ रहा था शादो कहीं गिर्विर गया होगा यह तो गुली को होश आने लगा और ये दोनों evil nun इसको देखने लगी है गुली इन दोनों को देखके कहता है कि तुमने हमें हाबान की क्यों रखा है और यहाँ पे दो evil nun कैसे है evil nun कहती है कि आकिर तुमें होश आही गया मगर अब तो तुमें खुद को मरते हुए देखना पड़ेगा evil nun इससे कहती है कि तुम सरा जाके देखो कि रॉड ने अब तक चाकू क्यों नहीं लाया और वो दिखे तो उसे वही मार देना अब मुझे उसकी जरूरत नहीं है और हाँ उससे चाकू लाना मत भूलना बहुत समय बाद इन दोनों से बदला लेने का मौका मिला है मुझे और ये बिजली वाली विलन डॉट को ढूमने जाने लगी चौन बाबा के साथ इसी रूट पे आ गया है और ये लोग काफी देर से गुली बुली को ढूमते हुए बढ़ रहे हैं मगर इन गुली बुली दिखाई ही नहीं दे रहे हैं शौन कहता है कि बाबा मैं इतनी देर से चल चल के ठक चुका हूँ मेरी पूरी हालत ही खराब हो गई है मगर इन गुली बुली तो बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहे हैं बाबा कहते है कि ठीक है शौन मैं मदद बुलाता हूँ बाबा ने आखे बंद कर ली और लगता है कि ये ध्यान लगा रहे हैं अरी ये क्या आ रहा है ये तो बाबा का गोड़ा बादल है शौन कहता है कि अरे वा बाबा इसकी मदद से तो हम आसानी से उड़के उन्हें डून लेंगे और इधर रॉट का तो सिर्चक्राने लगा है लगता है कि ये इविल नन के कब्जे से बाहर आने की कोशिश कर रहा है मगर अब तो यहां पर इविल नन भी आ गई कहिए इसे मार ना दे दोस्त अब क्या होगा रॉट का क्या आप रॉट इविल नन के कब्जे से बाहर आप आएगा या इसे ये बिचली वाली इविल नन मार देगी और क्या गुल्ले बुल्ली बच पाएंगे ये सब देखेंगे अभी इस कहानी के अगले पार्ट में इस का अगला पार्ट जल्दी से देखने के लिए के कमेंट्स में पार्ट तू जरूर लिखें और अगर आप कोई वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें